नमस्कार साथियों, vision for success YouTube channel की कुछ खास सीरीज में आज बात पक्षी प्रेमियों तथा देश विदेश में चर्चा का विषय बने रामसर स्थल सांभर झील की करते हैं। इसके परिचय, इतना ये स्थान आखिरी खास क्यों है और ये चर्चा का विषय क्यों बना, इसके पश्चात राजस्थान वेटलैंड अथॉरिटी के बारे में बातचीत करेंगे। शुरुआत करते हैं इसके परिचय के साथ। जयपुर, नागौर और अजमेर की सीमा में 230 वर्ग किलोमीटर फैली यह झील पक्ष प्रवासी पक्षियों की शरण स्थली है। ये लवणीय झील समुद्र तल, तल से 12 फीट ऊंचाई पर स्थित तथा भारत की सबसे बड़ी इनलैंड खारे पानी की झील है। यह झील एक लाख अस्सी हजार टन प्रतिवर्ष नमक उत्पादन के साथ साथ भारत की टोटल नमक उपभोग का 9 प्रतिशत भूमिका निभाती है। इसमें नमक के उत्पादन की जिम्मेदारी राजस्थान सांभर साल्ट लिमिटेड को दी गई है। इस झील में रूपनगढ़, मंथा, खारी, खंडेला मुख्य रूप से चार अरावली की अंतर्प्रवाही अंतर्प्रवाही नदियां आती है, जो अपने साथ ही कायांतरित चट्टानों में निःशिष्ट गाद के रूप में ले आती है। ये गाद काफी समय के पश्चात तापमान बढ़ने के साथ साथ वाष्पन होने के कारण नमक में तब्दील हो जाती है और क्यारियों में नमक का उत्पादन होता है। आखिर ये स्थान इतना खास क्यों है, इसके पीछे दो तीन वजह है। पहला ये है कि यह भारत के टोटल नमक उत्पादन का 9 प्रतिशत भूमिका निभाता है। दूसरी बात मैं करूं तो ये रामसर स्थल है, जिसे सन 1990 में रामसर स्थल के रूप में लिस्टेड किया गया है। ध्यान रहे, रामसर स्थल रामसर ईरान के अंदर एक शहर है, जिसमें जिस जो 1971 के अंदर एक कन्वेंशन हुआ था, रामसर कन्वेंशन, उसमें जितनी भी आर्द्र भूमियां हैं उनके संरक्षण के लिए ये स्थान को लिस्टेड करते हैं और उनके संरक्षण के लिए काम करते हैं। लेकिन दुख की बात यह है कि वर्तमान समय के अंदर जितने भी वेटलैंड है उसमें सबसे खराब स्कोर सांभर झील का है। तीसरे इसके खास होने का कारण है, शीतकाल या शरद में कई महाद्वीपों को पार करने के पश्चात आए प्रवासी पक्षियों की सौ प्रजातियों के आए प्रवासी पक्षियों की यह शरण स्थली है, जिसमें विशेष रूप से उत्तरी एशिया तथा साइबेरिया से हजारों की संख्या में आए फ्लेमिंगो और अन्य प्रवासी पक्षियों की उत्तम बसेरा के रूप में ये काम करती है। आखिर ये विषय इतना चर्चा का विषय सांभर क्यों बनी पक्षी प्रेमियों तथा देश विदेश में? यहाँ पर अठारह हजार पक्षियों की मौत ने इसे चर्चा का विषय बना दिया। जब इस बात को राजस्थान हाईकोर्ट ने संज्ञान लेने के पश्चात सरकार ने यहाँ पर रेस्क्यू ऑपरेशन तथा अनुसंधान कार्य शुरू किया। इसके साथ साथ बरेली, भोपाल स्थित भारतीय पशु चिकित्सा अनुसंधान और राजस्थान बीकानेर वेटनरी यूनिवर्सिटी ने जब काम स्टार्ट किया और पता चला, तब ये बात सामने आई कि एवियन बोटुलिज्म नामक बीमारी ही पक्षियों की मौत का वजह बनाया।
एवियन बोटुलिज्म नाम की एक बीमारी बैक्टीरिया क्लोस्ट्रीडियम बोटुलिज्म से होती है। अब जानते हैं क्या है एवियन बोटुलिज्म नाम की बीमारी और कैसे फैली। यह एक बैक्टीरियल डिजीज है जो मैगट की वजह से होती है। सड़े गले मांस या सड़े गले कीड़े मकोड़े खाने की वजह से ये बीमारी होती है। क्या कैसे फैली है अचानक बीमारी इस झील के अंदर, अब जानते हैं। ज़्यादा बारिश होने के कारण झील पूर्ण रूपेण से भर गई तथा नए तट भी बन गए। धीरे धीरे पानी कम हुआ तथा तटों पर खारापन बढ़ गया। छिछले तटों पर सूक्ष्म जीव विषैले होकर मरने लगे। इसको खाने से पक्षियों की श्वसन तंत्र और तंत्रिका तंत्र के अंदर विकृति पैदा हो गई और ये एवियन बोटुलिज्म नामक बीमारी से ग्रसित हो गए। इस संक्रमण से संक्रमित पक्षी मुख्य रूप से चल नहीं पाते हैं तथा कुछ समय के पश्चात पैरालिसिस हो जाता है। तकरीबन 18,000 मौत हुई तथा वर्तमान समय में भी यह मौतें जारी है, लेकिन डब्ल्यूटीआई संस्थान होप एंड बिहोट तथा वन विभाग के परीक्षण के पश्चात पता यह चला कि वर्तमान समय के अंदर जो भी पक्षियों की मौत हुई या फिर जो भी पक्षी बीमारी से ग्रसित है उनमें एवियन बोटुलिज्म नामक बीमारी नहीं है। मौसम की वजह से पक्षी बीमार हो गए। अब जानते हैं Rajasthan state wetland authority के बारे में। NGT, wild life institute of India, forest department, Ramsar स्थल कन्वेंशन के निर्देश के आधार पर तत्कालीन मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने 20 सदस्यीय Rajasthan wetland authority का गठन किया, जिसका अध्यक्ष पर्यावरण मंत्री होंगे, इसमें उपाध्यक्ष मुख्य सचिव होंगे। पर्यावरण विभाग बतौर एक नोडल एजेंसी के रूप में यहाँ काम करेगा। इसके साथ साथ ACF, ACS home, UDH और एसीएस टूरिज्म भी इसके सदस्य के रूप में काम करेंगे और इसके सदस्य हैं। इस प्रकार से बातचीत हुई पूर्ण रूपेण से सांभर झील के बारे में। इतना खास चर्चा का विषय क्यों बना? अभी भी वहाँ पे पक्षियों की मौत हुई है, लेकिन परीक्षण के पश्चात, अनुसंधान के पश्चात ये पता चला कि अब एवियन बोटुलिज्म नामक बीमारी से पक्षियों की मौतें नहीं हो रही है, कोई और वजह है, वातावरण या जलवायु में परिवर्तन की वजह से पक्षियों की मौत हो रही है। धन्यवाद।